अक्सर आपको सिखाया जाता है कि हमेशा पॉजिटिव सोचा करो वही अच्छा होता है लेकिन ये एक बहुत बड़ा जूट है रुको बताता हूँ क्यों ये दुनिया पॉजिटिव और नेगेटिव लोगों के बैलेंस के कारण चलती है पॉजिटिव सोचने वाले ने पैंसिल बनाई होगी ताकि आप उससे लिख सके लेकिन नेगेटिव सोचने वाले ने सोचा होगा कि अगर पैंसिल से गलत लिखा गया तो आप क्या करेंगे तो उसने उसको मिटाने के लिए रबर बनाया है पॉजिटिव सोचने वाले ने किसी जगह पर जल्दी पहुँचने के लिए एरोप्लेन बनाया होगा लेकिन नेगिटिव सोचने वाले ने सोचा होगा कि अगर उपर कुछ गड़बड हो गई तो आप क्या करेगे इसलिए उसने पैराशूट बनाया आपको समझाने का मतलब ये है कि नेगिटिव सोचना हर बार गलत नहीं होता है लेकिन अगर आपको स्यूमिंग नहीं आती और आप पॉजिटिव सोच कर पानी में डुक्की लगाते हो तो उसके बाद आपको पता है कि आपके साथ क्या होगा खतम बाई बाई टाटा गुडबाई गया